उत्तराखंड समेत पूरे देश में लॉकडाउन बढ़ाने की तैयारी की जा रही है। ऐसे में जहां सरकार जनता के साथ अर्थव्यवस्था को भी पटरी पर लाने की सोच रही है, तो वहीं कांग्रेस भी प्रदेश में होने वाले आर्थिक प्रभावों को लेकर चिंता व्यक्त कर रही है। कांग्रेस नेता Suryakant Dhasmana के अनुसार सरकार को उन परेशानियों पर भी ध्यान देना चाहिए कि कैसे रोजगार को बचाया जा सके।
कि लॉकडाउन का ये 21वां दिन आज पूरा होने जा रहा है और इन 21 दिनों में जो हालात उत्तराखंड के अंदर पैदा हुए हैं, मैं पूरे देश की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन हमारे राज्य में बहुत बड़े पैमाने पर ऐसे लोग जिनका पूरा का पूरा रोटी रोजी, रोज कमाना रोज खाना इस पर निर्भर था, उनमें बहुत बड़ी संख्या में वो लोग हैं जो ट्रांसपोर्ट से जुड़े हुए हैं, मैक्सी कैब से जुड़े हुए हैं, यूटिलिटी से जुड़े हुए हैं। इनके सामने बहुत बड़ा रोटी रोजी का संकट आज खड़ा हो गया है और सरकार ने उसके इस संकट से निपटने के लिए कोई योजना अब तक नहीं बनाई। अफसोस की बात।